थोड़ा अपने बच्चों की पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, नहीं तो आपका बच्चा मुनि को मुन्नी बना देगा और अर्थ का अनर्थ कर देगा। प्यारे बच्चों और बच्चों के प्यारे प्यारे माता पिता नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। हुआ यूं कि कल हम एक बच्चे को गणित सिखा रहे थे। अब गणित हमने उसको एक सम दिया, बोला कि भाई करो। तो करते करते हुआ क्या कि काफ़ी स्लो कैलकुलेशन कर रहा था। तो हमने उससे पूछा कि भाई इतना स्लो क्यों कर रहे हो? तो बोला सर ऐसे ही करता हूँ। फिर मैं बोला था चलो बताओ, आ, टेबल में तुम्हें लग रहा है कुछ दिक्कत है, फिफ्टीन का टेबल सुनाओ। तो बोला, मैंने बोला फिफ्टीन का टेबल आता है? तो बोला हाँ हाँ सर आता है, बिल्कुल आता है। मैंने बोला जरा सुनाओ तो। तो उसने स्टार्ट किया, बोला फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव। मैंने रुक रुक रुक, मैंने बोला क्या सुना रहे हो? तो बोला सर फिफ्टीन का टेबल। फिर मैं बोला इस तरह कैसे सुनाओगे, आता है तुम्हें? बोला हाँ सर बिल्कुल आता है। फिर मैंने बोला जरा बताओ तो फिफ्टीन एट जा कितना होता है? तो बोला फिफ्टीन ऐसे करके बताने लगा। फिर कहीं जाके काफी समय सोचने के बाद बोला फिफ्टीन एट जा होता है वन ट्वेंटी। फिर बोला अरे ऐसे नहीं होता है, ऐसे टेबल याद करो यार, पंद्रह तीस तिया पैंतालीस चौके साठ पचे पचहत्तर छक्के नब्बे सत्ते पांच अट्ठे बीसा नौ पैंतीसा धाम पचास। समझ में आ गई बात? तो ये तो ये हमारा स्टाइल है। मैंने बोला ऐसे याद कर लोगे? बोला सर ऐसे तो याद नहीं कर पाएंगे। फिर बोला हिंदी में नहीं याद कर पाएंगे। मैं बोला अबे अंग्रेज इंग्लिश में याद करेगा तेरे को रहना कहाँ है, हिंदी इंडिया में रहना है कि विदेश जाएगा? सर रहना तो इंडिया में ही है। अरे भाई आप विदेश में जाइए चाहे इंडिया में रहिए, हिंदी में भी आपको चीजों का मालूम होना चाहिए, पहली बात यह है। और टेबल जो होता है, टेबल अगर कहीं से भी पूछे, फॉर एग्जाम्पल किसी ने पूछ दिया 99 सर, तो फट देना आपको मालूम चाहिए 171। आगे बात समझ में? किसी ने पूछ दिया कि एटीन फाइव, एटीन फाइव सर, तो 90, 17 थ्री जा, तो फट देना उसके बोलने से पहले ही आ जाना चाहिए कि 51। कहने का मेरा मतलब यह है कि डोजिंग टेबल जो होता है वो आपको आना चाहिए। किसी ने पूछ दिया आठ नौ बहत्तर, आठ नौ, नौ बोलते ही बहत्तर फट देना आपको बताना चाहिए। इतनी बात आपको समझ में कि नहीं? फिफ्टी नाइन, फिफ्टीन अभी नाइन बोल रहा है तो वन थर्टी फाइव बोल दो ना। तो इस तरीके से टेबल याद करना। और टेबल सही जो है वो इस तरीके से होता है, हम गलत बोलते हैं, हम बोलते हैं टू वन जा जा, अरे कहां जाएगा, वहीं पे रहेगा, वो तो छपा हुआ वहीं रहेगा बेचारा। एक्चुअल जो होता है वो क्या होता है, two into one is two, पहला वाला जो है इज होता है, सिंगुलर है, तो two into one, two one is two, two twos, जैसे दो बार दो मिलेंगे, दो बार दो मिलाओगे तो चार बनेगा, इसीलिए कहा जाता है टू फिर टूज आर, तो इसको आप लिखिए टूज, वैसे टूज बोलते हैं कि भाई प्लूरल हो गया, टू टूज आर फोर। आगे बात समझ में, एटीन फोर आर, एटीन फोर बताओ अब कितना होता है, एटीन फोर आर सेवेंटी टू। इतनी बात समझ में आएगी। तो ये होता है करेक्ट प्रोनाउंसिएशन, ठीक है ना, ये करेक्ट तरीका होता है आर्स कि भाई अगर हम जैसे टू फाइव आर, दो दो बार आप दो, फिर दो, फिर दो, फिर दो, फिर दो, दो बार पांच को आप कलेक्ट करेंगे, then it will become ten. Two five are ten, eight three are twenty four. समझ में आ रहा है? एट को तीन बार कलेक्ट कीजिए, एट फिर एट फिर एट, एट की तीन बार पेयरिंग करेंगे तो you will get twenty four. तो ये करेक्ट तरीका होता है टेबल का। तो मुझे लगा कि ये कुछ एक जरूरी चीजें हैं, मुझे अपने पेरेंट्स को बताना चाहिए कि देखिए भाई आप अपने बच्चों को इतना चीज तो जरूर करवा दीजिए। यदि आपका बच्चा one to five, one to fifth class में है तो पांचवी से पहले ही आपको करवा देना चाहिए। लेकिन हम पहुंच जाते हैं B A, B S C, M tech, B tech, tables अच्छे से नहीं आते, स्केयर्स नहीं आते और कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो वहां पे रटते हैं। तो ये, ये फिफ्थ स्टैंडर्ड तक का काम होता है जो मैं आपको आज बताने जा रहा हूं, ठीक है ना। आप चाहे टेंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में है, प्लस टू में है, प्लीज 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 मेरी बात को ध्यान से सीखिए। यदि आप एक पेरेंट हैं, यदि आप एक प्यारे पिता हैं तो भी ध्यान से सुनिए, और प्यारी वाली मम्मी है तो भी ध्यान से सुनिए, बच्चे के काम आएगा। सबसे पहले your child must know dodging table. Dodging table अच्छे से आना चाहिए। डॉजिंग का मतलब चकमा देना। मैंने बोल दिया एटीन थ्री जा, फट देना बोलना चाहिए फिफ्टी फोर। आगे बात सुन में, मतलब इधर से आए ना कि किसी ने बोला नहीं कि सामने वाले ने बताया नहीं। पंद्रह बच्चे पचहत्तर, फिफ्टीन फाइव सेवेंटी फाइव। तो इस तरीके से टेबल आना चाहिए। तो रोजाना बच्चे को कहिए, और मुश्किल थोड़ी ना है ये। रोजाना आप बोल दीजिए कि बेटा तीन दिन में तेरे को ट्वेल्व का टेबल याद करना है, ठीक है ना। तो इस तरीके से लगातार पूछते रहो, चलते बैठते उठते खाते पीते सोते, फट देना बोल दो, जैसे बोलते हैं ना स्टॉप, तो वो वहीं पर रुक जाएगा। तो इसी तरह बोल देना नाइनटीन फाइव, नाइनटी फाइव, आई बात सुन में। तो इस तरीके से टेबल आपको आपके बच्चों को आना चाहिए था। तो इसके बाद आ गया आपका ये डोजिंग टेबल एक से लेकर बीस तक अच्छे से उसके बिल्कुल टिप्स पे होना चाहिए। आपने बोला नहीं और सामने वाले ने बताया नहीं। पूछूं क्या पूछूं? सेवेंटी फाइव, एटी फाइव, टेंस। इसके बाद आ जाइए टेंस क्या होता है। टेंस के rule and how to use. Tenses जो होते हैं प्रेजेंट हो गया, पास्ट हो गया एंड फ्यूचर। इसके फिर चार पार्ट्स हैं, हर एक का रूल मालूम होना चाहिए। आपको एक चीज बता दूं, जब जैसे कि जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी करते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, तो वहाँ पे क्या पढ़ाया जाता है? ये ग्रामर्स के रूल ही तो पढ़ाए जाते हैं। तो ग्रामर्स के रूल क्यों पढ़ाए जाते हैं? क्योंकि बच्चे ने टेंथ तक ध्यान से पढ़ा ही नहीं। टेंथ तक बिल्कुल जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग अगर बच्चा पढ़े, और सबसे पहले तो टीचर अगर बढ़िया से पढ़ाए तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो एक टेंस का रूल आपके बच्चों को अच्छे से आना चाहिए, कहाँ पे एस आई एस लगाना है, कहाँ पे हेल्पिंग वर्ब का यूज करना है, इज क्या है, हेल्पिंग वर्ब है क्या, हेल्पिंग वर्ब कब है, जब मेन वर्ब होगा, हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो क्या होगा, वीडियो बताऊंगा, बनाऊंगा और तब बताऊंगा कि अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो इसको क्या कहेंगे। हमेशा हेल्पिंग वर्ब नहीं कहते हैं इसको। तो ये आगे आप देखा तो स्क्वायर आना चाहिए, जैसे कि, अ, वन टू ट्वेंटी किसी भी चीज का स्क्वायर पूछ दिया कि भाई फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होगा, टू टू फाइव होना चाहिए, नाइनटीन का स्क्वायर क्या होगा, थ्री सिक्स वन होना चाहिए, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा, वन फोर फोर होना चाहिए। इस तरीके से सारा स्क्वायर बच्चे को याद होना चाहिए, आप समझ रहे हैं ना। तो ट्वेंटी तक हो सकता है तो ट्वेंटी फाइव तक भी स्क्वायर याद करवाए, लेकिन ट्वेंटी तक तो याद होना चाहिए। और ट्वेंटी फाइव का सौ तक याद करवा दीजिए। अब हर दिन एक एक स्क्वायर बोर्ड पे लिख के जाइए और बोलो बेटा ये शाम को आऊंगा तो सुनूंगा, याद रहेगा यार। और हफ्ते में उसको दोबारा रिकैप कर दीजिए, दोबारा रिवाइज करवा दीजिए, तो ये बच्चों के काम आने वाली चीज है, समझ रहे हैं आप लोग, आपके बच्चों को तेज बनाएगी। इसके बाद हाँ, टेंसेस में ही कुछ बताना था, अभी बताऊंगा। कॉमन एरर्स जो होते हैं, जनरली जो हम वर्ड्स यूज करते हैं उन वर्ड्स में बच्चे मिस्टेक्स भी करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं बोलूं कि भाई वैक्यूम की स्पेलिंग क्या होती है, ये सही है ना, तो सभी बच्चे यही बोलेंगे और बोलेंगे बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल ही सही है। तो ये तो V A double C U M, जरा बुक खोल के देखना क्या है। पढ़ते समय कभी निशान लगाते हो क्या? स्पेलिंग्स हो जाती है, कभी निशान लगाते हो? आपके टीचर हो सकता है आपके टीचर बताते होंगे, बोर्ड पे भी लिख देते होंगे कि these are the difficult spellings, ये आपको याद करना है, तो भाई निशान भी लगा लिया करो। निशान लगा के अपने आप के लिए पढ़िए। आप टेंथ स्टैंडर्ड में, इलेवेंथ में, प्लस टू में, आपके ही काम आएगा। कंपटीशन एग्जाम में यही तो होता है। आपको मालूम है वैक्यूम की स्पेलिंग इस तरह लिख देगा, V A C U M लिख देगा, V A C U U M चेप देगा, V A C U double M लिख देगा। चार स्पेलिंग है और चारों में सबसे बढ़िया हमें ये वाली लगती है, यही चेप के आएंगे। आ रही बात समझ में? लेकिन ये तो नहीं है, ये तो गलत है। आप अपनी बुक में देखिए, ध्यान से देखिए और फिर बताइएगा कि वैक्यूम की स्पेलिंग क्या होती है, समझ रहे हो? तो इसको कहते हैं, अ, फोकस। फोकस के ऊपर ही एक वीडियो आपको बताएंगे। Generally I use to teach in, uh, tell in my class कि focus, power of concentration, power of, uh, analyse, कि हम चीजों को एनालाइज कैसे कर रहे हैं, हम विजुअलाइज कैसे कर रहे हैं, वो आपको अलग से वीडियो में बताएंगे। वेट, उसके बाद, अ, स्पेलिंग्स वगैरह में फॉर कैलेंडर की स्पेलिंग हो, C A L E N D E R लिख देगा आपका बच्चा। अरे गलत है, नाइन्टी की स्पेलिंग जब हम लिखते हैं तो चेक ही नहीं करते।
ये है, ठीक है ना। अरे ये सही है, गलत नहीं है इस बार, ये सही है, ये वाला गलत है, यहाँ पे ए आना चाहिए था। और वैक्यूम की तो आप खुद ही लिख के बताओगे, ये वाला है क्या, नहीं नहीं, ये वाला है क्या, नहीं नहीं, ये वाला है, नहीं नहीं, देख के बताओ मुझे बुक में से, you will write in the comment box. 90 की स्पेलिंग, 40 की spelling F O U R T Y, ये सही है क्या, गलत है, गलत है, चेक करो और देखो 40 की स्पेलिंग, 40 वाला 40 क्या होता है। तो आपको ये सारी चीजें आनी चाहिए। फिर हम गणित में सीखते हैं, उनसठ नहीं मालूम बच्चों को लिखना नहीं आता, उनासी बोल के देख लो अपने बच्चों को नहीं लिखना आता, उनहत्तर नहीं आता, they do not know the difference. उनहत्तर में बोलेंगे सर 69 वाला है या 79 वाला है। अरे अंग्रेज तेरे को यही नहीं मालूम उनहत्तर और उनासी क्या होता है। ये चीज बताइए बच्चों को, आप सिखाइए, काम आएगी ये चीज। आप सारा चीज इंग्लिश में ही पढ़ा दिए और इंग्लिश भी उसको सही से नहीं आती। इंग्लिश में अगर रूल पूछ लिया जाए टेंसेज के तो वो नहीं आता, और फिर कंपटीशन एग्जाम में जाएगा तो क्या आएगा। तो आप इन सब चीजों को ध्यान रखिए। हिंदी के कॉमन एरर्स जो होते हैं उस पर ध्यान दीजिए। आपका बच्चा लिख रहा है, कॉपी चेक हो गई है स्कूल से, लेकिन बच्चे को लिखना नहीं आता, कॉपी चेप चेप के लिख दी उसने। जैसे कि अभी मैं बता देता हूं, अगर मान लीजिए मैं बोल दिया कि श्रृंगार लिखो, श्रृंगार, ठीक है, तो बच्चा ऐसे लिखेगा श्रृंगार। अब, अब बताना है आपको कौन सा सही है, ये वाला सही है कि ये वाला सही है। मेरा वीडियो बनाने का जस्ट एक ही पर्पज है, बच्चों को सही डायरेक्शन में गाइड दी जाए, सही उनको रास्ता बताया जाए कि भाई इस तरीके से आप पढ़ेंगे तब सफल हो पाएंगे, खाली पढ़ते रहेंगे तो नहीं होंगे। आपको जाना है तो ऐसे थोड़ा ना किसी भी ट्रेन में बैठ जाओगे तो you will go, uh, reach to your destination, नहीं, आपको किस जगह जाना है, कहाँ की टिकट लेनी है, तभी आप वहां पे पहुंच पाएंगे। तो चीजों को समझिए, कौन सा श्रृंगार सही है। आशीर्वाद बच्चे लिखते हैं, गलत लिखते हैं, ऐसे लिख देंगे, बोलेंगे आशीर्वाद तो लिख देंगे आशीर्वाद, ये गलत है, गलत है ये, ये र की मात्रा यहां पे आनी चाहिए, कहां पे आनी चाहिए, यहां पे। तो जब कभी भी आप अपने बच्चे की नोटबुक लिख के, अ, देखने बैठे तो ये सारी चीजें ध्यान दें कि क्या-क्या उसने, अ, पढ़ी है कॉपी में, क्या-क्या उसकी कॉपी चेक हुई है और क्या-क्या चीजें उसको आती है। ऐसे नहीं है कि हाँ मैम ने चेक कर रखा है, ठीक है जी बढ़िया है, नहीं, जो उसने उस विषय के बारे में लिखा हुआ है, कॉपी में लिखा हुआ है, बीच में से बोलिए तो सही, आप कर पा रहे हैं कि नहीं प-, कर पा रहे हैं। तो ये सारी चीजें थी बताने लायक, और मुझे उम्मीद है आप लोग मानेंगे, और मुझे ये भी उम्मीद है आप लोगों का प्रेम बहुत मुझे मिलता है, आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, I know it, share भी करते हैं, and most of the people मुझे, अ, मोटिवेट भी करते हैं कि यस आप बढ़िया कर रहे हैं। जब मैं बच्चों के इंट्रोडक्शन की वीडियो बनाता हूं तो मेरे जो दोस्त हैं, जो युवक हैं, जो नौकरी शुदा लोग हैं, वो कहते हैं कि थोड़ा यार इस पे भी बना दो कि how to give interview in a company या जॉब के लिए जो इंटरव्यू होता है उसके बारे में एक वीडियो आप बना दो। तो प्यारे दोस्तों, आपका प्रेम यूँ ही बना रहे, आपका प्रेम यूँ ही बरसता रहे। टिल then take care और खुश रहिए। नमस्कार। और मुझे उम्मीद है आप अपने बच्चों में ये सारी चीज़ें बताएँगे और आ, उनको बताएँगे कि इस तरीके से पढ़ना है। पढ़ना ज़रूरी नहीं है, सही तरीके से पढ़ना ज़रूरी है, सही तरीके से सीखना ज़रूरी है, तभी तो एक सही और सच्चा इंसान बनेगा आपका बच्चा। टिल then नमस्कार।